किसान साथियों नमस्कार। आज है 24 नवंबर 2023। बांस लगाने की सही दूरी क्या होनी चाहिए ये आज मैं आपको बताऊंगा। जो बाउंड्री पर बांस लगाते हैं, मैंने वो विभिन्न दूरी पर लगाए हैं, आप उन्हें देखिए और स्वयं निश्चित कीजिए कि उनकी दूरी क्या होगी। ये जो मेरा खेत है, मैंने बताया था मई के पहले सप्ताह में मैंने इसमें छह वैरायटी लगाई थी। वो थी जो पहली लाइन है ये येलो वल्गरिस है, और जिस पेड़ के पास मैं खड़ा हूँ ये पॉलीमार्फा है। इसके बाद में जो ये पॉलीमार्फा की दो लाइनें हैं यानी दस पेड़ हैं, इसके बाद में हमारे पास नूटन है, जो नेक्स्ट है नूटन है। फिर बालकुआ के दस पेड़ हैं, फिर dandrocalamus stoksii के दस पेड़ हैं, और उसके बाद है ग्रीन वल्गरिस। यानी ये कुल छह वैरायटी मैंने इस खेत में लगाई हैं और यह प्रयोग करने के लिए लगाई हैं कि किस प्रकार हम कार्य करें कि पौधे बहुत तेज़ी से बढ़ें और जल्दी से जल्दी हमें पैदावार भी मिले और कम से कम समय कितना लगना चाहिए और इनमें क्या समस्याएं आएंगी। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अगर किसी खेत में bamboo की फार्मिंग करना चाह रहे हैं तो उसकी सही दूरी क्या होनी चाहिए। किसान साथियों, जो मेरा ये बाउंड्री पर लगा हुआ है बाल कुआं पेड़ जो है ना, ये मैंने सितंबर 2020 में लगाया था और इस सितंबर में ये तीन साल का हो गया था। आप देखिए, इसको मैंने कई बार दिखाया है कि कितने अच्छे इसमें bamboo हैं। अब उसके बाद जो मेरा एक इस साइड में है जो बाउंड्री है, वो मैंने सितंबर 2021 में लगाया था, वो इस वर्ष दो साल से थोड़ा बड़ा हो गया है। इसकी डिस्टेंस का मुझे जब मैंने लगाया पता नहीं था, तो मैंने लगभग 15-20 फीट पर रख दी थी इसकी डिस्टेंस, लेकिन उसकी डिस्टेंस मैंने जानबूझकर केवल पाँच फीट रखी थी। तो मैं दिखाता हूं कि इन दोनों डिस्टेंस में क्या फ़र्क है और आपको बाउंड्री पर किस प्रकार लगाने चाहिए, कितनी दूरी पर लगाने चाहिए। मैं ये भी दिखाऊंगा कि जो अभी मैंने इस साल मई में लगाए हैं वो मेरे पौधे कैसे चल रहे हैं। सबसे पहले मैं ये तीन साल वाले पेड़ दिखाता हूँ। इनकी डिस्टेंस है, ये देखिए कितने अच्छे हैं। इसमें से कुछ बांस हमने काटे भी हैं, पिछले साल काटे भी हैं, जो कि थोड़े कच्चे थे, पक्के बांस नहीं थे, लेकिन काटने के बाद बहुत सूट्स निकली हैं, बहुत अच्छे बांस निकले हैं। ये डिस्टेंस कम से कम पंद्रह फीट की होगी, पंद्रह फीट के आसपास है। जो मैंने यहाँ एक पौधा लगाया था, एक वहाँ लगाया था, तो इसमें थोड़ी ये खाली जगह है, लेकिन इधर से सूट निकलते जा रहे हैं।
तो मेरा ये मानना है कि अगर आप खेत में लगा रहे हैं तो वो डिस्टेंस लाइन से लाइन के बीच की दूरी कम से कम पंद्रह फीट, या अगर आप बहुत ही ज़्यादा करते हैं तो तेरह फीट से कम बिल्कुल भी न करें। आइए मैं आपको अब ये जो पेड़ हैं जो मेरे मई में लगाए थे, इनके ये जो इस खेत के पेड़ हैं इनकी प्लांटेशन मैंने पंद्रह बाई दस पर की थी। ये डिस्टेंस पंद्रह फीट है, जिसे मैं कह रहा हूं कि आप इसे तेरह फीट भी कर सकते हैं, यानी एक फीट इधर कम कर दीजिए, एक फीट। अगर एक फीट करेंगे ये यहाँ आ जाएगा, और इसको अगर एक फीट करेंगे तो ये यहाँ आ जाएगा। बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ेगा, थोड़े पौधे ज़्यादा लग जाएंगे, चालीस पचास पौधे। तो मुझे ये लगता है कि जितनी डिस्टेंस आप रखेंगे उतने पौधे जल्दी ग्रो होंगे। इसका एक कारण ये भी है कि आप इन पौधों को देखिए जो बड़े हो गए, वहाँ से इनके पास में लगभग दस फीट तक कोई भी घास नहीं है। इतने पत्ते हैं और ये इतने पानी लेते हैं कि जब भी मेरे पास एक्सेस पानी होता है या मैं कहीं मुझे जब मेरा ट्यूबवेल बंद रहता है तो मैं इस खेत में पानी छोड़ देता हूँ, तो इन्हें पानी भरपूर मिलता है और तब से इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी है। इसका अर्थ यह भी हुआ कि बांस को जितना पानी देंगे उतना अच्छा है, लेकिन अति हर चीज़ की बुरी होती है। मैं ये भी दिखाऊंगा कि अगर वहाँ पर पानी बहुत दिनों तक भरा रहेगा तो आपके बांस के सूट गल जाएंगे, ये भी मैं दिखाऊंगा आपको। ये जो मेरी पौधे से पौधे की डिस्टेंस है ये देखिए, ये मैंने दस फीट रखी थी, यानी ये पंद्रह बाई दस पर है। तो पौधे से पौधे की डिस्टेंस मत रखिए। ये जो पौधा है मेरा है इसके, और अब मैं इसकी थोड़ी रिपेयर कराऊंगा। जब मैंने इनको लगाया था तो इसमें मैंने गोबर का खाद और बोन मील दिया था, मतलब वर्मी कंपोस्ट और बोन मील लगाया था। अब मैं इसमें थोड़ा यहाँ पर सफाई कराऊंगा कुछ दिन बाद, और यहाँ पर थोड़ा जो डीएपी और थोड़ा यूरिया, सर्दियों में यूरिया का बहुत अच्छा प्रयोग रहता है, थोड़ा यहाँ पर डलवा कर लगभग पचास ग्राम डलवा कर और इसके ऊपर यहाँ तक मिट्टी चढ़वाऊंगा और इसको थोड़ा ये साफ कराऊंगा, इस तरह से कराऊंगा पौधे को, यहाँ से बंधवा दूंगा इसको। तो जहाँ पर जब मिट्टी चढ़ेगी थोड़ी तो शूट्स और निकलेंगे। देखिए यहाँ पर ये शूट निकलने में मदद करेगी, तो यहाँ से मिट्टी उठाकर यहाँ लगाऊंगा मैं। इसमें मैंने कई बार जो है ना अपना बड़ा ट्रैक्टर भी मंगाया था, और जो मेरे पास टीलर है छोटे वाला, बाग में जुताई करने वाला, वो भी मैंने निकलवाया था, लेकिन अब मैंने बंद कर दिया है क्योंकि अब घास से बाहर हो गए हैं पौधे, अब इन पौधों को कोई भी खतरा नहीं है।
ये जो दो लाइन है, इसमें दस पौधे हैं, देखिए एक लाइन में पांच पौधे हैं। तो ये नूटन है और देखिए इसकी पहचान कर सकते हैं आप कि इसमें इस तरह के ये कांटे से निकलते हैं और अभी इसमें bamboo निकलने शुरू नहीं हुए, ये पहला bamboo है इसमें। बांस में पहले दो साल तक अंदर राइजोम बनता है, अगर बहुत ही अच्छी देखभाल करेंगे तो डेढ़ साल या एक साल तक राइजोम बनता है। राइजोम जब बन जाता है, जो जड़ें हैं अच्छी गांठ बन जाती हैं उनमें, उसके बाद जो है ना बांस निकलने शुरू होते हैं। और जब ये बांस निकलेगा, इसे पकने के लिए तीन वर्ष चाहिए होते हैं। इसीलिए कहते हैं कि बांस में पहली जो फसल मिलती है, जो अच्छे बांस मिलते हैं, वो पाँच साल बाद मिलते हैं। लेकिन उसके काटने के बाद जो सूट निकलती है, चूंकि राइजोम बन चुका है, उसके बाद आपको हर तीन साल में आप बांस काट सकते हैं। क्योंकि जैसे ही वो निकलेगा वो दो साल के बाद पकना शुरू हो जाता है और तीन साल में आपको पका हुआ बांस मिलेगा। ये जो मेरी तीसरी वैरायटी है, इसके दस पौधे इसमें लगाए हैं बालकुआं के। ये भी जो मेरा बाउंड्री पर है बालकुआं है, इसके पत्ते और इसके आप देख सकते हैं। ये देखिए शुरू के वर्षों में इस तरह के पौधे होते हैं। ये पौधे केवल इसलिए होते हैं कि इसकी जड़ों को भोजन मिले और वे राइजोम बनाने में सहायक हों। जो असली बांस निकलेंगे वो बाद में ही निकलते हैं। ये अगर राइजोम से बने हुए पौधे मैंने मंगाए थे तो देखिए कितना अच्छा ये पौधा था, इसमें ये बांस शुरू हो गया। इसकी पहचान ये होती है कि ये ऊपर से गंजा होता है। ये दस पौधे बाल कुआं के थे। आइए हम देखते हैं चौथी वैरायटी। ये जो है dandrocalamus stoksii है और जब मैं कुड़ाल गया था, जो महाराष्ट्र और गोवा के बॉर्डर पर है, वहाँ एक मैंने फैक्ट्री देखी थी। तो इस बांस का प्रयोग फर्नीचर बनाने में बहुत होता है, क्योंकि इसकी मोटाई बहुत ज़्यादा नहीं होती और इसमें ठोसपन अधिक होता है, लेकिन लाठी बांस से थोड़ा कम होता है और ये थोड़ा फ्लेक्सिबल भी होता है। बहुत अच्छा बांस होता है और इसको महाराष्ट्र में मनगा बांस भी कहते हैं, यानी मुनगा बांस भी कहते हैं। इसका बहुत प्रयोग वहाँ के जंगलों में, जो कुड़ाल में मैंने देखा था, जो कोंकण का एरिया है, वहाँ पर ये अबंडन मात्रा में वैसे ही लोगों के खेतों में होता है।
इसके बाद जो ये दो वैरायटी है, इसके बाद जो ये दो वैरायटी हैं, ये मेरी ग्रीन वल्गरिस है। ये ग्रीन वल्गरिस है, ये पौधे हम एफआरआई से लाए थे वहाँ से, तो या तो बीज वाले थे या राइजोम वाले थे, इसमें कोई भी टिश्यू कल्चर का पौधा नहीं था। ये पौधे मैंने केवल प्रयोग के लिए लगाए हैं और ये लगाए हैं कि जब किसान मुझसे कुछ पूछते हैं तो मैं उन्हें सही राय दे सकूं। किसान साथियों, मैंने बताया था कि ये मेरी उत्तर दिशा है इस खेत की, और यहाँ पर मैंने पाँच फीट पर, ये देखिए पाँच फीट पर बांस लगाए थे। ये मैंने पाँच पाँच फीट पर लगाए थे और इन्हें दो साल हुए हैं। आप ये एक बांस देखेंगे, ये सूख भी गया है, ये मैं बताऊंगा क्यों सूखा है ये आपको। और देखिए बाहर से ये कितना घना है। अगर आप देखोगे बांस बहुत अच्छे हैं, इसमें भी मोटे मोटे बांस आ रहे हैं और ये घना है। इसके जो पीछे खेत है, आ, आ, वो एक मेरे जानने वाले उनका खेत है, वो इसमें कुछ नहीं करते और इसमें इन्होंने पॉपुलर लगा रखा है। अब न पॉपुलर है न कुछ है, लेकिन मेरे यहाँ बहुत बीमारियाँ इससे आती थी और उस पॉपुलर के पत्ते गिरते थे। तो अब ये दो साल बाद देखे इस तरह की बाउंड्री हो गई और इसने बिल्कुल उसको रोक दिया। अगर आप इसे पॉपुलर के पेड़ के साथ में लगा देंगे तो दो साल के अंदर पॉपुलर जो है ना सूखना शुरू हो जाएगा, बांस उससे आगे निकल जाएगा। आइए मैं आपको अब जो बाउंड्री पर लगाए हुए हैं, जो इस वर्ष पौधे लगाए हैं, वो दिखाता हूँ। ये जो पौधे हैं यहाँ पर, ये देखिए येलो वल्गरिस के हैं, ये भी छः फीट पर लगाए थे मैंने और इनका भी मैंने जो प्लांटेशन की थी वो मैंने मई में ही की थी इसी वर्ष में। देखिए कितने अच्छे पौधे चल रहे हैं। इस पौधे की पहचान ये है, इस पर बहुत अच्छी ग्रीन धारी होती है और इसका रंग पीला होता है। आपको एक चीज़ मैं दिखाना चाहता हूँ, आइए। ये भी मेरे पेड़ जो है ना उसी समय के लगे हुए हैं, बालकुआ के हैं। इन दोनों के बीच में इनकी बढ़वार शायद उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए थी। ये मेरे घर के पास के हैं, ये भी दो वर्ष के हैं और जो ओवरफ्लो का पानी होता है और जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो मैंने ये नाली बनाई हुई है, इसमें बहता रहता है।
यहाँ पर देखिए कितनी अच्छी इनकी पैदावार है, कितने सूट्स है। ये देखिए बांस कितने बड़े बड़े हैं। तो मेरे को एक इन्होंने सुरक्षा प्रदान की है। ये यहाँ तक आ जाते थे, लेकिन मैंने थोड़ा इनकी कटिंग करा दी इधर से ताकि धूप मिल सके। तो अभी जो है ना, मैंने इसीलिए यहाँ पर लगाया था कि भाई मैं थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर सकूं, बाद में इसे मैं हटा भी सकता हूँ। यहाँ पर मैंने ये देखा कि जो बरसात में थे बहुत अधिक पानी भर गया था और कुछ पौधे सूख गए थे। आइए थोड़ा सा मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। कहाँ थे मैं पौधे? यहाँ पे। हाँ हाँ, ये देखिए, ये ध्यान से, ये पौधा सूख गया था। देखिए यहाँ तक ये हो गया, और एक ये बांस है इधर, ये वाला, ये वाला भी देखिए, ये भी सूख रहा है। बाकी सब हरे हैं और एक नया बांस भी निकल रहा है। इसमें जो नीचे यहाँ पर कुछ शुरू में बरसात में निकले थे, जो सूट्स निकले थे, वो पानी से सूख गए थे या गल गए थे। इसका मुख्य कारण ये है, जो मैंने इसकी स्टडी की है और इस पर इसका विश्लेषण किया है, कि एक तो मेरा एक्सेस पानी आता था और दूसरा इस बार बरसात बहुत हुई थी, तो खेत के वो खेत नीचा है उसमें भी बहुत पानी था, इधर भी बहुत पानी था, यानी कि दो दो दिन तक पानी रहता था यहाँ पर। शायद उसके कारण जो छोटे छोटे सूट्स हैं, अगर वो 24 घंटे से ज़्यादा पानी में डूबे रहेंगे तो वो मर जाएंगे। बांस लगाने के लिए ये ध्यान रखना है कि पानी बहुत समय तक नहीं भरना चाहिए। और कंटिन्यू, मान लीजिए एक बार 24 घंटे भर भी गया, कोई बात नहीं, लेकिन अगली बार नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक महीने तक वो आज 24 घंटे है, फिर दो दिन बाद 24 घंटे ऐसे भरता रहेगा, तो उसके सूट्स अवश्य खराब हो जाएंगे। एक झलक मैं उसकी भी दिखलाता हूँ आपको। किसान साथियों, ये देखिए, ये जो यहाँ पर जितनी भी सूट्स निकली हैं बड़े वाली, जब बारिश से पहले ये थोड़ी बड़ी थी तो ये तो चल गई, और देखिए कितनी अच्छी जड़ें चल रही हैं। सिर्फ हम इसको यहाँ पर ढकते रहते हैं और मिट्टी लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ सूट्स थी जो कि खराब हो गई हैं, जिनमें से एक ये देखिए, ये ये वाली, ये सूट देखिए, ये वाली, ये खराब हो गई। ये इसलिए खराब हो गई, इधर नहीं निकल रही, ये देखिए, ये अधिक पानी की वजह से ये खराब हुई है। तो अगर अधिक पानी काफ़ी समय तक रहेगा तो ये खराब हो जाएगी, वरना ये बहुत अच्छी देगी। किसान साथियों, मेरा जो ये क्षेत्र है ये सहारनपुर का क्षेत्र है। मेरे पास कुछ बांस खरीदने वाले आए थे। अगर किसी भाई को ये किसी के पास बांस है तो वो मुझसे double nine one zero double three six one three nine पर संपर्क कर सकता है। मेरे पास बांस के बहुत अच्छे पौधे हैं, छः सात वैरायटी के, जिनमें मुख्य है बालकुआं, Green vulgaris, polymorpha, nutan, baalcooan और एक है वो पॉलीमार्फा। इनके मेरे पास बालकुआ के राइजोम वाले पौधे हैं और बाकी सब बीज वाले पौधे हैं। बहुत अच्छे पौधे हैं बड़े। अगर किसी भाई को, जिन्हें हम ऑनलाइन भी, लेकिन कम से कम सौ पौधे होने चाहिए, ट्रेन के द्वारा पैकिंग कर भेजते हैं। अगर आपको चाहिए तो double nine one zero double three six one three nine पर संपर्क कर सकते हैं। किसान साथियों, ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट कर अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।